Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Malaysia grand rumble T ten championship की बात करेंगे। मैच होने वाला है एम आर के बी पुत्राजया और एन एस एन के लायंस के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर करते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट रहेगा उसके बारे में बात करेंगे। पिच रिपोर्ट देखते हैं और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देखते हैं कि कौन से प्लेयर को लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इसके पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने Subscribe नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को Subscribe करना है, क्योंकि ये टूर्नामेंट हम लोग पूरा कवर करेंगे। इसके अलावा यहाँ से आपको और भी कई सारी टूर्नामेंट्स के वीडियोस वगैरह मिलने वाले, जैसे कि हम लोग यहाँ पर ई सी सी टी टेन को भी कवर करेंगे, यहाँ पर जिम अफरा टी ट्वेंटी को टी टेन को भी कवर करेंगे। इसके अलावा भी और भी कई सारी टूर्नामेंट्स के वीडियो वगैरह मिलेंगे। तो बहुत सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को आपको Subscribe कर लेना है। साथ ही में आप लोग अभी तक हमारे telegram channel से जो, नहीं जुड़े तो बहुत कुछ मिस करोगे, क्योंकि यहाँ पर आपको वीडियो की अपडेट, लाइनअप के अपडेट, बैटिंग ऑर्डर्स, इसके साथ यहाँ पर जो प्लेयर आखिर में ऐड होते हैं उनके रिकॉर्ड और उनके स्टैट्स दिए जाएंगे। और सबसे लास्ट में आपको हमारी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो टीम रहेगी वो फ्री में प्रोवाइड की जाती है। तो telegram channel से अभी तक नहीं जुड़े तो जुड़ जाएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से ही टेलीग्राम को आपको ज्वाइन करना है। अभी के लिए बात करें इस मैच की, तो ये match Selangor turf club Kuala Lumpur Malaysia में दोपहर में एक बजकर तीस मिनट पर स्टार्ट होगा। अभी देखो पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो मैंने यहाँ पर पहले भी बताया हुआ था आपको, मैंने पहले वीडियो के अंदर बताया था कि रन्स इतने अच्छे नहीं बनेंगे। मैंने नब्बे से एक सौ दस रन मेंशन किया था, लेकिन इसके आसपास भी यहाँ पर रन नहीं बने, यहाँ पर साठ सत्तर के आसपास रन बनते हैं। एक्सेप्टेशन फिर भी हमारे यहाँ पर अस्सी नब्बे के आसपास तो रहेगी। चेजिंग की बात की जाए तो ज़्यादातर यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम को एडवांटेज रहता है, तो टीम टॉस जीत कर पहले चेज करना पसंद कर सकती है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ पर टीम MKP की। देखो MKP की बात की जाए तो ये पहली मैच खेली है सुबह में, मॉर्निंग में जो पहली मैच थी यहाँ पर छः बजकर तीस मिनट पर, आ, वो मैच यहाँ पर MKP की ही थी जो हार कर आ रही है। आई इन्होंने I think यार इन्होंने पैंसठ या सड़सठ रन के अंदर ये टीम ऑल आउट हो गई थी। ओपनिंग में यहाँ पर मोहम्मद इमरान आए थे इशाक खान के साथ। इमरान की बात की जाए तो यहाँ पर राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ ऑफ स्पिन गेंदबाज है। लास्ट मैच के अंदर जीरो पे आउट हुए और इनके बारे में ज़्यादा कुछ जानकारी है नहीं। वैसे आ, इनके लिए प्लस पॉइंट एक ही है कि ये ओपनिंग किए थे, तो चाहो तो यहाँ पर रिस्क ले सकते हैं। इशाक खान की बात की जाए तो ये बैटिंग के साथ साथ यहाँ पर कई बार बॉलिंग भी करवा लेते हैं, हालांकि कंसिस्टेंट गेंदबाजी नहीं करवाते। लास्ट मैच के अंदर हमने भी देखा यहाँ पर कि इन्होंने ओवर्स नहीं करवाए, बाकी ये भी यहाँ पर सिर्फ छः रन ही कर पाते हैं और ओवर्स नहीं करवाते हैं। यहाँ पर Ghulam Murtaza very important pick, last match के दौरान तीन रन किए, साथ में यहाँ पर एक ओवर्स की गेंदबाजी की, हालांकि इनको विकेट नहीं मिला, आ, लेकिन ये हर मैच के दौरान एक दो ओवर्स की गेंदबाजी करेंगे। राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी और ये बंदा यहाँ पर पूरी ओवर्स करेगा, ध्यान में रखिएगा। नवीद हसन इंपॉर्टेंट पार्ट रहेंगे यहाँ पर, क्योंकि इन्होंने भी चौथे नंबर पर बैटिंग की, साथ में यहाँ पर एक ओवर्स की गेंदबाजी करवाई, विकेटलेस रहे।
और रिसेंटली बैटिंग से अच्छे फॉर्म में है। तो यहाँ पर इस टीम की बात की जाए तो टॉप ऑर्डर में से गुलाम मुर्तजा और हाँ, नवीद हसन ये दोनों बेस्ट पार्ट है, तो इनको लेके जा सकते हैं। इसके साथ यहाँ पर मोहम्मद तौफीक की बात की जाए तो 18 रन के साथ दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई, विकेट लेस रहे, ऑफ स्पिन गेंदबाज है। तो यहाँ पर तीन प्लेयर आपको दिखेंगे, जिसमें गुलाम मुर्तजा दिखेंगे, नवीद हसन दिखेंगे और मोहम्मद तौफीक दिखेंगे। यहाँ पर आप लोग आमिर खान को ले सकते हैं। आमिर खान एक अच्छे यहाँ पर बल्लेबाज भी है और साथ में ओवर्स भी करवा सकते हैं, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है। हालांकि लास्ट मैच के दौरान ओवर्स नहीं करवाए उन्होंने, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर करवा सकते हैं। तो यहाँ पर एक चौथा पार्ट है। तो ये चारों जो प्लेयर है यहाँ पर, ये चारों प्लेयर के ऊपर ये पूरी टीम टिकी हुई है MKP की, जिसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर I am P Ghulam Murtaza और आमिर खान को मैं मानूंगा। आमिर सोहेल खान इनका पूरा नाम है यहाँ पर, हमें यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि बैटिंग सेक्शन में दिखेंगे तो आपको कंफ्यूजन ना हो। सैयद अजहर अब्बास ओके ओके, इनको आप लोग जीएल में लोगे। बाकी मोहम्मद यासिर अली से एक्सेप्टेशन थी कि ओवर्स करवाएंगे, हालांकि ओवर्स करवा सकते हैं। देखो लास्ट मैच की बात की जाए तो यहाँ पर दो दो चार छः और सात ओवर्स की गेंदबाजी हुई है, बाकी की तीन ओवर्स की गेंदबाजी बाकी है, जिसमें से आ, कम से कम यहाँ पर एक से दो ओवर्स की गेंदबाजी यासिर करवाएंगे और ये बैटिंग भी अच्छी करवा लेते हैं, तो इनको मैं जरूर इंपॉर्टेंस दूंगा। इसके साथ यहाँ पर पवनदीप सिंह को मैं एज अ प्लेयर के साथ कप्तान वाइस कैप्टन सजेस्ट करता हूँ। भले ही लास्ट मैच के दौरान विकेट ले रहे हो, लेकिन इनसे एक्सेप्टेशन हमें हमेशा बड़ी रहती है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी इकरामुल्ला ओके ओके रहेंगे, बाकी फजल हकीम के ऊपर भरोसा कर सकते हैं। इन्होंने इनके आखिरी दो मैच के अंदर यहाँ पर काफ़ी अच्छा एडवांटेज दिया हुआ है, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है। इसके अलावा बेंच में से कोई खेलेगा तो इनके रिकॉर्ड और उनके स्टैट्स मिलेंगे आपको telegram channel पर, जिसमें से इंपॉर्टेंट पार्ट की बात की जाए तो पर आतिफ और सलमान फेरिस दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे, जिसमें से आतिफ शायद यहाँ पर बैटिंग से ओपनिंग या वन डाउन में आ सकते हैं, तो ये अगर खेलता है तो ये वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। इसके अलावा इसे बात करते हैं टीम SNK की। SNK आज के दिन की पहली मैच खेलेगी। ओपनिंग में यहाँ पर असद अली और मोहम्मद इरशाद दिख सकते हैं। देखो यहाँ पर दिख सकते हैं, दिखेंगे ये कंफर्म नहीं है और ये ऐसा नहीं है। देखो यहाँ पर भी हमने जो बैटिंग ऑर्डर दिया ना, ये लास्ट मैच का बैटिंग ऑर्डर, जो कि मतलब इस टीम ने जो लास्ट मैच के अंदर बैटिंग की ना, उसका बैटिंग ऑर्डर है। इसमें भी आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे, तो ये तो नई मैच है यहाँ पर, तो बैटिंग ऑर्डर में कोई कंफर्मेशन नहीं है, not even toss के बाद भी कोई ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर नहीं होता है, तो कहना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। लेकिन एज एक्सेप्टेबल यहाँ पर असद अली के साथ इरशाद ओपनिंग करवा सकते हैं। इंपॉर्टेंस की बात की जाए तो दोनों इंपॉर्टेंस हैं और इसमें भी इरशाद हमारे लिए कप्तान वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रह सकते हैं। असद अली आपको विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेंगे, रिसेंटली अच्छे फॉर्म में भी, इनको लेके भी जाना है। इरशाद यहाँ पर रिसेंटली देखो बॉलिंग से ज़बरदस्त फॉर्म में है, तो कप्तान वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेंगी। इवन बैटिंग काफ़ी अच्छी करवा लेते हैं जब भी मौका मिलता है तब। हालांकि रिसेंटली बैटिंग से बिल्कुल फॉर्म में नहीं है, इवन पिछली तीन चार मैचेस की बात की जाए, पाँच छः मैचेस की बात की जाए तो इनका आंकड़ा यहाँ पर टेन प्लस भी नहीं हुआ है।
सैयद बुखारी ओके ओके, हालांकि वन डाउन खेल सकते हैं क्योंकि खासतौर पर तीसरे नंबर पर खेलते हैं, आखिरी मैच जब खेले थे तब तीसरे नंबर पर खेले थे। इसके साथ यहाँ पर खालिद एक अच्छे प्लेयर जरूर है, बारह मैच के दौरान करीब बाईस के एवरेज से यहाँ पर दो सौ सत्रह रन और खास तौर पर ये चौथे नंबर पर खेलते हैं। लास्ट मैच जब खेले थे तब चार रन किए थे, ओवर्स नहीं करवाया था। बाकी बारह मैच के दौरान तेरह विकेट है इनके, छब्बीस ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज हैं, तो ये आपके लिए एक रिस्की प्लेयर हो सकता है। बाकी सैयद जुनेद खान को मैं जरूर सजेस्ट करूँगा। अभी देखो इस टीम के पास ना दो जुनेद खान है, जिसमें से एक सिंगल मतलब ओनली जुनेद खान है और एक है यहाँ पर सैयद जुनेद खान। तो हमारे लिए Syed Junaid Khan very important pick रहेंगे। खाली जुनेद खान है, इनके हमारे पास रिकॉर्ड्स नहीं है तो इनके बारे में कहना कुछ गलत रहेगा अभी के लिए। <laughs> जीशान अहमद के ऊपर भरोसा कर सकते हैं क्योंकि ये विकेट कीपिंग भी करवा सकता है, ये बैटिंग भी करवा सकता है, बॉलिंग भी करवा सकता है और बैटिंग से ऊपर भी आ सकता है, तो इनको मैं ज़रूर सजेस्ट करूँगा। इसके अलावा ऐसे वकार हैदर को आप लोग डिफरेंशियल में ले सकते हैं, हालांकि रिसेंटली अच्छे फॉर्म में तो यहाँ पर सेफ रहेगा। और विजय उन्नी जो कि मैंने आठवें नंबर पर मेंशन किया, लेकिन इनका बैटिंग ऑर्डर टॉप में भी हो सकता है। कई बार ये ऐसी छोटे लेवल की जो मैचेस होते हैं ना, लोकल लेवल की मैचेस, वहाँ पर ये ओपनिंग भी करवाते हैं। तो मेरे लिए तो यहाँ पर सीधे कप्तान की चॉइस है, मेरे लिए कप्तान यहाँ पर विजय उन्नी रहेंगे, बाकी आप लोग अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। बाकी मोहम्मद अदनान अगर ओवर्स करवाएंगे तो यहाँ पर इफेक्टेबल रहेंगे। Rizwan Haider very important pick और रिजवान हैदर को मैं कप्तान वाइस कैप्टन सजेस्ट कर सकता हूँ। खासतौर पर देखो रिजवान हैदर, यहाँ से विजय उन्नी और ये जो पवनदीप सिंह है ना, ये तीनों के लिए सीरियन प्लेयर है और मलेशिया की इंटरनेशनल प्लेयर की इंटरनेशनल टीम की जान है तीनों प्लेयर, तो तीनों इंपॉर्टेंट रहेंगे और तीनों ही हमारे लिए कप्तान वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेंगे। इसके साथ अकवेद यहाँ पर पूरी ओवर्स करवाएंगे तो ये आपके लिए एक रिस्की प्लेयर हो सकते हैं। बाकी बेंच में से यहाँ पर माजिद खान और सरदार नईम, ये दोनों प्लेयर हैं जो कि यहाँ पर ओवर्स वगैरह करवा सकते हैं, तो इनको खास ध्यान में रखिएगा और ये आपको बड़ा एडवांटेज दे सकते हैं। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी डेमो फैंटासी टीम क्या हो सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से यहाँ पर असद अली हमारी टीम का हिस्सा रहेंगे। बाकी आप लोग चाहो तो यहाँ पर एस हज़ार, लेकिन इनका वैसे भी सिलेक्शन नहीं देख सकते आप लोग, पब्लिक को भी मालूम है। <laughs> सरदार नईम को हमने लिया है बैटिंग सेक्शन से। इसके अलावा आप लोग यहाँ पर ए सोहेल खान को भी ले सकते हैं। इसके साथ यहाँ से बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की, तो यहाँ पर विजय उन्नी, जिसान अहमद, इनके साथ यहाँ पर वकार हैदर, मोहम्मद यासिर अली, गुलाम मुर्तज़ा और इनके साथ यहाँ पर सैयद जुनेद खान को लिया है। यहाँ पर आपके पास अखवेद है, नवीनुल हसन है, इन दोनों को खास आप लोग ले सकते हैं। आतिफ अगर खेलते हैं तो ये तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, ये डेफिनेटली आपकी टीम का हिस्सा होने चाहिए। बॉलिंग सेक्शन से तीन प्लेयर है, जिसमें से एक पवनदीप सिंह है, इनके साथ रिजवान हैदर और माजिद खान को हमने लिया है। यहाँ पर आप लोग एफ हकीम को ले सकते हैं, इरशाद वगैरह को ले सकते हैं। बाकी देखो टीम की बात करें तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी कि कप्तान रहेंगे हमारे से विजय उन्नी और वाइस कैप्टन एज प्रेडिक्टेबल यहाँ पर रिजवान हैदर को किया है। यहाँ पर आप लोग जिसान अहमद को कर सकते हैं, पवनदीप सिंह को कर सकते हैं। देखो यहाँ पर मैंने आपको बताया था ना, ये ये तीन यहाँ पर इंटरनेशनल टीम की भी जान है, तो इन तीनों में से तो किसी को भी आप लोग कर सकते हैं कप्तान वाइस कैप्टन, लेकिन जिसान अहमद भी एक अच्छी चॉइस बन सकते हैं आपके लिए।
बाकी देखो टीम कुछ इस तरह से ही रहने वाली। इसमें हालांकि लाइनअप के बाद बहुत सारा चेंजेस वगैरह देखने को मिल सकता है, तो जो भी आखिरी अपडेट या आखिरी हमारी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की टीम रहेगी वो मिलेगी आपको telegram channel पर। तो telegram channel से नहीं जुड़े तो जुड़ जाएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से ही telegram channel को आपको ज्वाइन करना रहेगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है, साथ में यहाँ पर यूट्यूब चैनल को Subscribe करना है ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको मिले और इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर जल्दी से जल्दी मिल जाए। तो वही करना है। बाकी आ, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आपका काम रहेगा कि वीडियो को देख रहे हो तो वीडियो को पूरा देखो, अच्छे से अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छे से अपने खुद की एक टीम बना के अच्छी खासी विनिंग अर्निंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।